नमस्कार, मैं ऋषभ जैन संगीत विभाग वाद्य से आज एक बार फिर आपके समक्ष उपस्थित हूँ। बीए थर्ड ईयर के विद्यार्थियों के लिए ये सेशन है। आज हम जो डिस्कस करने जा रहे हैं उसकी डिटेल इस प्रकार है। आज आपका थ्योरी पेपर सेकंड, उसका यूनिट थर्ड का एक क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। ग्रंथ व ग्रंथकारों के परिचय के अंतर्गत आज हम महाराजा कुंभा का संगीत राज उसके विषय में बात करते हैं। महाराजा कुंभकर्ण या कुंभकर्णा या महाराजा कुंभा द्वारा कृत संगीत राज जो ग्रंथ उन्होंने लिखा है उसके विषय में बात करें। चौदहवीं और पंद्रहवीं शताब्दी के बीच भारतीय संगीत के क्षेत्र में सिंह भोपाल, कल्लीनाथ, पुंडरीक विट्ठल रामामात्य आदि संगीत के ऐसे शास्त्रकार हुए हैं जिन्होंने संस्कृत भाषा में संगीत के प्रामाणिक ग्रंथों की रचना की, जिसकी मान्यता आज तक है। लेकिन इसी बीच संगीत के शौकीन ऐसे राजा महाराजा हुए जिन्होंने संगीत संबंधी ग्रंथों की रचना ही नहीं की, बल्कि इस क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान भी दिया। जैसे कि सौराष्ट्र के राजा हरिपाल देव, विजयनगर राज्य के माधव विद्यारण्य इत्यादि। ये संस्कृत के उद्भट विद्वान होते हुए भी संगीत के प्रति समर्पित थे। इन्हीं में राजस्थान के मेवाड़ के महाराजा कुंभा या महाराजा कुंभकर्णा संगीत के बहुत बड़े प्रेमी तथा ज्ञाता भी थे। इन्होंने संगीत पर पर्याप्त चिंतन व अनुसंधान किया। वैसे तो इन्होंने संगीत पर कई ग्रंथ लिखे, लेकिन संगीत राज जो एक इनका मुख्य ग्रंथ है उसकी हम चर्चा करते हैं। देखिए उनके शास्त्र के विषय में। महाराजा कुंभा कुशल शासक और उद्भट योद्धा थे। वैसे ही वे साहित्य अनुरागी, संगीत, स्थापत्य और मूर्ति कला के उपासक भी थे।
प्रसिद्ध इतिहासविद स्वर्गीय ओझा जी के अनुसार महाराणा कुंभा जैसे वीर और युद्ध कुशल थे, वैसे ही वे विद्यानुरागी, साहित्य प्रेमी, विद्वानों के सम्मान करता, संगीत के आचार्य, नाट्य कला में कुशल, कवियों के शिरोमणि और अनेक ग्रंथों के रचयिता भी थे। मध्यकालीन संगीत ग्रंथकारों के कुंभा का प्रमुख स्थान था। विद्वानों के मतानुसार वे नाट्य कला में इतने निपुण थे कि उन्हें अभिनय भरताचार्य कहा गया। विजय स्तंभ की प्रशस्ति में कहा गया है कि वे केवल संगीत शास्त्री ही नहीं थे, बल्कि सर्वश्रेष्ठ संगीतज्ञ व कुशल वीणा वादक भी थे। प्राचीन भारतीय संगीत परंपरा का विश्लेषण करने वाले महाराजा कुंभा अंतिम ग्रंथकार कहे जा सकते हैं। विद्वानों के मतानुसार कुंभा स्वरचित पदों को रागों व तालों में बांधकर वीणा वाद्य के साथ अपने इष्ट देव के समक्ष गाया करते थे। कुंभा की कृतियों में भारतीय संगीत की विपुल सामग्री प्राप्त होती है। उनकी कृतियाँ निम्न लिखित हैं। <coughs> सॉरी। नंबर एक, संगीत राज। नंबर दो, रसिक प्रिया। थर्ड नंबर, गीत गोविंद। नंबर चार, सूड प्रबंध। फाइव नंबर, चंडी शतक की टीका। नंबर छः, कामराज रतिसार शतक। नंबर सेवन, संगीत क्रम दीपिका। नंबर आठ, वाद्य प्रदम प्रबंधम। संगीत के क्षेत्र में महाराजा कुंभा की सर्वाधिक प्रमुख और बृहद रचना संगीत राज को माना गया है। मध्य युग के संगीत ग्रंथों में संगीत राज विशेष प्रसिद्ध है, जिसकी विशेषता उसका विराट आकार। स्वर्गीय डॉक्टर प्रेमला, प्रेमलता शर्मा के मतानुसार इस ग्रंथ में विषय वस्तु व्यापक रूप से समझाई गई है। विषय निरूपण की शैली में विस्तृत शास्त्रार्थ समावेश है तथा विषय संबंधित अनेक उदाहरण होने के कारण संगीत राज ग्रंथ का आकार विशाल है। उनके मतानुसार महर्षि भरत के ग्रंथ नाट्यशास्त्र से दुगना और पंडित शारंगदेव ग्रंथ संगीत रत्नाकर से तिगुना बड़ा है।
संगीत राज पाँच भागों में विभक्त है, जिन्हें रत्न कोश की संज्ञा दी गई। नंबर वन, पाठ्य रत्न कोश। सेकंड, गीत रत्न कोश। थर्ड, वाद्य रत्न कोश। फोर्थ, नृत्य रत्न कोश। फिफ्थ, रस रत्न कोश। इन पाँचों रत्न कोशों में पाठ्य रत्न कोश सबसे बड़ा है। संपूर्ण ग्रंथ का आधा भाग पाठ्य रत्न कोश में है। प्रत्येक रत्न कोश को पुनः चार चार भागों में विभक्त किया गया है, जिन्हें उल्लास नाम दिया गया है। नेक्स्ट पॉइंट, इस ग्रंथ में स्वर, ग्राम, वर्ण, अलंकार, श्रुति, मूर्छना, ग्रह, न्यास, तान, वादी संवादी, विवादी, अनुवादी, राग, जाति, ताल, लय, मात्रा, अभिनय, नाट्य तथा लास्य तांडव इत्यादि नृत्यों के प्रकार का विवरण है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, वाद्यों और तालों का विशद विवरण तथा तंत्रवाद्य, सुशिर वाद्य, घन वाद्य इत्यादि के साथ प्राचीन वीणाओं, एक तंत्री, नुकली, त्रितंत्रिका, विपची, आलापिनी, मत्त कोकिला, पिनाकी, श्रुति वीणा, स्वरमंडल, वंश वीणा इत्यादि अनेक प्रकार की वीणाओं के उल्लेख हैं। पंडित शारंगदेव ने मत्त कोकिला वीणा में 21 तारों का उल्लेख किया है, किंतु महाराजा कुंभा ने इसके विपरीत मत्त कोकिला वीणा में 100 तंत्रियों का उल्लेख किया। अपने ग्रंथ में भरत मुनि ने भरत मुनि के अनुसार रस एवं उसके प्रकारों के विवरण दिए हैं। इसके अतिरिक्त लगभग 40 पूर्वाचार्यों के विवरण प्रस्तुत किए गए हैं। महाराजा कुंभा के ग्रंथ से प्रतीत होता है कि उन्होंने महर्षि भरत को भगवान के रूप में माना, किंतु पंडित शारंगदेव के प्रति किसी भी प्रकार का भाव नहीं दिखाई देता है। नेक्स्ट पॉइंट, विद्वानों के मतानुसार संगीत राज ग्रंथ में सोलह हजार श्लोकों में भारतीय संगीत शास्त्र की सामग्री संकलित है। संगीत राज ग्रंथ का सर्वप्रथम उल्लेख सत्रहवीं शताब्दी के सोमनाथ द्वारा रचित ग्रंथ राग विबोध के वीणा प्रकरण में हुआ।
डॉक्टर राघवन ने संगीत राज ग्रंथ का प्रामाणिक परिचय 1932-33 में पूना के भंडारकर प्राच्य विद्या संस्थान में सुरक्षित एक पांडुलिपि के आधार पर दिया है। इनके पश्चात सन उन्नीस सौ सैंतीस में कृष्णमाचारी ने अपने ग्रंथ हिस्ट्री ऑफ़ संस्कृत लिटरेचर में संगीत राज ग्रंथ की जानकारी दी है। इस ग्रंथ की संपादित प्रतियाँ बीकानेर की अनूप संस्कृत लाइब्रेरी में सुरक्षित हैं। एक और पॉइंट देखिए। प्रोफेसर रामकृष्ण गौड़ कवि ने अपने ग्रंथ भरत कोश में संगीत राज के लगभग 1400 उद्धरण दिए हैं। उन्नीस में स्वर्गीय डॉक्टर प्रेम लता जी ने पंडित ओंकारनाथ ठाकुर के सहयोग से इस ग्रंथ के पाठ्य रत्न कोश और गीत रत्न कोश का संपादन करके उन्हें प्रकाशित करवाया। विद्वानों के अनुसार यदि संगीत राज ग्रंथ अब पूर्ण रूप से प्रकाशित होगा तो अपने बृहद आकार के कारण उपलब्ध सभी ग्रंथों में संगीत शास्त्र का बेज, बेजोड़ ग्रंथ होगा। तो आज हमने ग्रंथ व ग्रंथकारों के परिचय के अंतर्गत महाराजा कुंभा का संगीत राज इसके विषय में चर्चा की। आप इसको याद करें बार बार पढ़ें। नेक्स्ट सेशन में आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए थैंक यू.